ये क्रेब्स साइकिल की क्रेब्स साइकिल की रिएक्शन है, इसे याद रखिएगा, इसे आपको याद नहीं करना है, ठीक है, याद आपको बिल्कुल नहीं करना है क्योंकि आपके लिए टफ हो जाएगा। सिर्फ आपको इतना याद रखना है कि एसिटिल कोएंजाइम में जो बना था ये ऑक्सैलोएसिटिक एसिड पहले से मैट्रिक्स में होता है, ये कंबाइन करके बनाता है सिट्रिक एसिड, फिर अल्फा कीटोग्लूटेरिक एसिड, फिर ससिनिक एसिड, फिर मैलिक एसिड और वापस ऑक्सैलोएसिटिक में कन्वर्ट हो जाता है। इसमें आपको सिर्फ ये देखना है कि हो क्या रहा है। ये क्रेब्स साइकिल का एक टर्न है, इसको बाद में दो कर लेंगे, ये, ये पूरा एक टर्न है। एक टर्न में होता क्या है, एक कार्बन डाइऑक्साइड का मॉलिक्यूल रिलीज होगा, एक N A D P H two का मॉलिक्यूल यहाँ रिलीज होगा, फिर एक सी ओ टू यहाँ रिलीज होगा, इससे यहाँ कन्वर्जन में एक N A D P H two बनेगा, एक ए टी पी बने डायरेक्ट बनेगा, एक एफ ए डी एच टू भी बनेगा, एक N A D P H two फिर इस स्टेप पे बनेगा। तो पूरे में देखिए आपको सी ओ टू मॉलिक्यूल्स दो बार रिलीज हो रहे हैं, वन टू, दो जगह पर सी ओ टू मॉलिक्यूल्स रिलीज हो रहे हैं और तीन जगह पर N A D P H two बन रहा है, एक फर्स्ट प्लेस, ये सेकंड प्लेस और ये थर्ड प्लेस। तो एक साइकिल में तीन N A D P H two के मॉलिक्यूल बनेंगे, दो सी ओ टू के मॉलिक्यूल बनेंगे, एक ए टी पी का मॉलिक्यूल बनेगा, सिर्फ एक ए टी पी का मॉलिक्यूल, और एक एफ ए डी एच टू का मॉलिक्यूल बनेगा। एफ ए डी एच टू आपको क्या दे सकता है, दो ए टी पी दे सकता है, ठीक है। तो क्रेब्स साइकिल की अगर एक टर्न को देखा जाए तो इसमें दो मॉलिक्यूल्स ऑफ सी ओ टू निकल रहे हैं, तीन मॉलिक्यूल्स N A D P H two के, वन मॉलिक्यूल F A D H two के और एक ए टी पी का मॉलिक्यूल। तो टर्मिनल रिएक्शन को छोड़ दीजिए, उसके बाद तीन मॉलिक्यूल्स ऑफ N A D P H two हैं तो ये ई टी एस में जाकर थ्री थ्री जा नाइन ए टी पी बनाएंगे, एक एफ ए डी एच टू का मॉलिक्यूल वन इंटू टू यानी कि दो ए टी पी बनाएगा और एक ए टी पी तो डायरेक्ट, डायरेक्ट था ही, तो नौ दो ग्यारह एक बारह, तो एक क्रेब्स साइकिल में हमको सीधे सीधे बारह ए टी पी गेट होती है, ठीक है। और अब ये टर्न, ये क्रेब्स साइकिल की एसिटिल कोएंजाइम कितना बना था, दो बना था, तो इसलिए क्रेब्स साइकिल दो बार रन करेगी। तो आप इसको टू टाइम्स मल्टीप्लाई कर सकते हैं, यानी twelve into two equals to twenty four A T P, यानी एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल के लिए दो पायरुविक एसिड बनेगा, दो बार क्रेब्स साइकिल चलेगी और टोटल हमको चौबीस ए टी पी का गेन होगा, राइट। डायरेक्ट तो यहाँ सिर्फ एक बन रही, लेकिन जब इन दोनों को ई टी एस में भेजा जाएगा इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में, तो वहाँ पर ये ए टी पी बना कर देंगे। जब तक ई टी सी में नहीं जाएंगे जब तक ए टी पी आपको बना के नहीं देंगे। क्लियर? नेक्स्ट पार्ट में देखिए।